हाय बच्चों, आज हम लोग हिंदी पाठ्य पुस्तिका में से सातवीं पाठ डरपोक रेलगाड़ी की कहानी पढ़ेंगे, सुनेंगे, समझेंगे। रेलगाड़ी बोले तो ट्रेन है ना? आप सबको याद है क्या? हम लोग पोगो में देखते थे टीवी चैनल में एक ट्रेन का कहानी आता था, Cartoon Network, Thomas and Friends. हम्म कुछ लोग देखे होंगे, कुछ लोग नहीं। चलो उसको छोड़ दो, अभी लेसन पढ़ेंगे। डरपोक रेलगाड़ी, यह कहानी एक रेलगाड़ी की है। This is the story of a train. जब नया नवेला इंजन रेलवे शेड में पहुंचा तो वहां खड़े पुराने इंजनों ने उसे खूब सराहा। One new train with cute coloring and colorful engine entered the shed of trains. By seeing the new train, all the old friends were teasing him, were jealousy. उसके रंग रूप की तारीफ करते हुए पुराने इंजन ने कहा, they were praising this new train and they all told, अरे वाह, यह तो बड़ा सुंदर इंजन है, नई नई जगह की यात्राएं करेगा। The train is very nice, beautiful. ए नए नए यात्राएं करेगा। It will go for the tours. नए इंजन को रेलवे शेड छोड़कर जाने की इच्छा नहीं थी। This new train was not interested to leave the shed and go out because it got new friends, isn't it? We love friends. वह घबराया हुआ था। एक लाल इंजन ने उसे समझाया। It was in fear. It was scared. The train was scared because it was new, isn't it? Then उसके फ्रेंड लाल इंजन ने, red train was explaining to the new train, तुम बहुत बलवान हो, you are very active and strength, stamina. Engine चालक तो तुम्हारे साथ है, तुम आधुनिक यंत्रों से भी सुसज्जित हो गई। जो हरी झंडी दिखाता है वह भी तुम्हें पहचानता है। Red train was explaining to the new train that you are very strong and with you the engine driver will be there. हरे झंडा दिखाने वाला भी आपके साथ होगा। Those both are known to you and you don't worry about anything. You are made of with new techniques, new technology. जल्दी ही वह दिन आ गया जब इंजन को अपनी पहली यात्रा के लिए शेड से शेड से बाहर लाया गया। इंजन को सागर के पास स्थित तमिलनाडु से चलकर हिमाचल के पहाड़ों में स्थित शिमला तक की लंबी यात्रा करनी थी। The train has to come outside and go for a long journey from Himachal Pradesh to Shimla, which is very long. चालक बाबू ने बटन दबाया और आवाज के साथ इंजन पटरियों पर दौड़ने लगा।
इंजन डर के मारे चीखा, कू आ कू। How the train sounds, कू। उसकी आवाज सुनकर चिड़िया डर के मारे उड़ने लगे। अरे वाह, यह तो कमाल हो गया, इंजन हंसा। आगे चलकर उसकी नजर गाय पर पड़ी। When it was going on the tracks, there was a cow on the track. डर के कारण उसके मुंह से एक बार फिर जोर से आवाज निकली, कू। गाय ने जान बचाने के लिए दौड़ लगाया। अब इंजन को साहस मिला और उसने तय किया कि वहां किसी से नहीं डरेगा और साहस से आगे बढ़ेगा। When the new train started going on the tracks, she saw the cow which was standing and again started shouting coo. After that it got some braveness and it was very happy to do the journey. इस, इस कविता में, इस कहानी में क्या क्या नए शब्द है? रंग रूप, अपीयरेंस, नए, न्यू, सराह, अप्रिशिएट, आधुनिक, मॉडर्न, यंत्रों, टूल्स, सुसज्जित, फर्निश्ड, कमाल, वंडरफुल, पहाड़, माउंटेन, पटरी, ट्रैक, आवाज, साउंड, चीख, स्क्रीम, डरना, scare. Who was scared? The new train was scared, isn't it? नया नवेला, न्यू ट्रेन, इंजन मीन्स इंजन चलाने के लिए, गाड़ी चलाने के लिए जो होता है उसको इंजन बोलते हैं। आधुनिक, न्यू टेक्नोलॉजी, यात्रा, टूर, सुसज्जित, बहुत अच्छी तरह टेक्नोलॉजी के साथ तैयार होना, बलवान, शक्तिशाली, चालाक, गाड़ी चलाने वालों को क्या बोलते हैं? चालाक ड्राइवर। इच्छा, अभिलाषा, कामा, कामना, यात्रा, सफर, घूमना, सराह, तारीफ करना, साहस, ताकत। नए इंजन कहाँ लाया गया? शेड में लाया गया। गाय क्यों डर गई? गाय सामने पटरियों के ऊपर था ना, तो डर गई। कू सुनकर भाग गई। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमें किसी से डरने की जरूरत नहीं है। शक्तिशाली से, ब्रेव से काम करें तो कुछ भी कर सकते हैं। ये पाठ में क्या-क्या अक्षर के ऊपर ध्यान दिया गया है? या, रा, ला, वा, यात्राएं, रेलगाड़ी, लाल, बलवान, नया, सागर, लहर, नवेला, घबराया, पटरियों, पहली, वातावरण। ये सब में क्या सुनाई दी आपको? कौन सी आवाज सुनाई दी? या, रा, ला, वा। नाम वाले शब्दों का संज्ञा। संज्ञा means we have already discuss. संज्ञा मीन्स नाउन। नाउन बोले तो क्या है? ये कहानी में रेलगाड़ी, इंजन, हिमालय, तमिलनाडु, जम्मू आदि नामों का उपयोग हुआ था। These are the names of the places. जिन शब्दों के नाम होते हैं उन्हें नाम वाले शब्द या संज्ञा कहते हैं। The names of the place, thing and person is called as noun.
केला, रोहन, सोफा, शेर, ताजमहल, इन सब शब्दों को क्या बोलते हैं? संज्ञा बोलते हैं। और पढ़ो, समझो और लिखो। We should choose the correct answer. गाय क्या दिख, क्या दिख, दिखाता है? हरी झंडी। गार्ड क्या दिखाता है? हरी झंडी, नीली झंडी, काली झंडी। हरी झंडी टू गो फ्रंट। इंजन ने अपनी पहली यात्रा कहाँ से शुरू की? हिमाचल से शिमला तक। तमिलनाडु से हिमाचल, हिमाचल से शिमला। कौन सा जानवर इंजन की आवाज से डर गई? गाय। दिए गए शब्दों की सहायता से खाली स्थान भरो। इंजन चालक तो तुम्हारे साथ है ही। नया नवेला इंजन रेलवे शेड से पहुंचा। एक लाल इंजन को उसे समझाया। चिड़ियाघर में मारे उड़ने लगी। इंजन नई नई जगह से यात्राएं करेगा। मैचिंग। रेलगाड़ी, चुक चुक घड़ी, टिक टिक घंटी। घंटी क्या बोलता है? टन टन टन। डोल, दम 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 दम। पायल, चम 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 चम। नीचे दिए गए शुद्ध वाक्यों का कौन सा अच्छा वाक्य है? टिक मार्क लग, निशान लगाना है। हमने आइसक्रीम खाया, हमने आइसक्रीम खाई, हमें, हमने आइसक्रीम खाएंगे, हमने आइसक्रीम खाई। तुमने कहानी पढ़ी, तुमने कहानी पढ़ा, तुमने कहानी पढ़े, तुमने कहानी पढ़ी। भाषा की बात। नीचे दिए गए चित्रों के नाम लिखो। Cycle, car, train, truck, aeroplane, ship. इसको हिंदी में क्या बोलते हैं वो लिखना है अपन को। ओके, कुछ शब्दों को हम अक्सर जोड़े जोड़े में ही प्रयोग करते हैं, जैसा नया नवेला, रंग बिरंगे, चाय, ऊपर नीचे, इधर उधर, सैर करना। निम्न शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करना। यात्रा करने से नए नए जगह की पहचान होती है। पहाड़ बहुत सुंदर दिखते हैं। चिड़िया सुबह सुबह सुनाई देते हैं। चालाक, चालाक हर गाड़ी का, गाड़ी को चलाने वाले को चालाक बोलते हैं। क आदि का शा, क्ष आदिता रा, त्रा। यात्रा, कक्षा, यज्ञ, परीक्षा, श्रम, ज्ञान, त्रिशूल, आश्रम। अभी आपको इसमें प्रोजेक्ट वर्क भी दिया गया है, उसको करिए। डाउट्स है तो टीचर से पूछिए।